Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज का जो टॉपिक है वो है स्टूडेंट आपका यूपी TGT की क्लास नंबर 10। इससे पहले भी हम 9 क्लासेस कर चुके हैं जिसमें मैंने आपको जितने भी क्वेश्चंस हैं वो प्रीवियस ईयर कराए हैं, सब आपके एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं और अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट हैं बहुत आपके लिए और आपको हेल्प करेंगे ऐसा मुझे लगता है। तो इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम क्लास नंबर 10 लेकर के आए हैं और आज भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आप देखेंगे जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। चलिए लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रसार शिक्षा के चरण, मतलब उनके जो स्टेप्स हैं उसको आपको सही क्रम में लगाना है। ये जो क्वेश्चन है ये आपके यूपी में एक एलटी ग्रेड एग्जाम हुआ था आपका 29 जुलाई 2018 को, उसमें ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, वही क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो प्रसार शिक्षा के चरणों का सही क्रम लगाइए, वो क्या हो जाएगा आपके? ध्यान का आकर्षण करना, आकांक्षा, क्रिया, संतुष्टि, विश्वास, अभिरुचि। अभिरुचि मतलब इंटरेस्ट। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले आप लोगों का जो ध्यान है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। तो सबसे पहला जो स्टेप आ जाएगा वो हो जाएगा आपका ध्यान का आकर्षण करना। फिर आप क्या करेंगे, उनमें इंटरेस्ट को जगाएँगे, ठीक है। फिर क्या करेंगे, उनकी आकांक्षाओं को जानेंगे, उन पर विश्वास, अपने ऊपर विश्वास उनका पैदा करेंगे, फिर उनको जानकारी देंगे, फिर एक्टिविटी करवाएँगे, क्रिया, फिर उनको संतोष करेंगे, दान मूल्यांकन होगा। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है ये बिल्कुल सही है आपका, ठीक है। और इसको बहुत अच्छे से आप लोग मतलब ध्यान से ये जो प्रोसेसेस हैं, जो स्टेप्स हैं, जैसे मैनेजमेंट के स्टेप्स पूछ सकते हैं आपसे, कुछ भी, उनको बहुत ध्यान से पढ़िएगा स्टूडेंट। ऊपर नीचे एक भी पॉइंट आपका हो गया तो आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर आपको पहला क्वेश्चन समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सर्वप्रथम प्रसार शिक्षा कहाँ प्रारंभ की गई थी? सबसे पहले जो प्रसार शिक्षा है वो आपके कहाँ दी गई थी? वॉशिंगटन विश्वविद्यालय में, हार्वर्ड विश्वविद्यालय में, कैम्ब्रिज में या कलकत्ता विश्वविद्यालय में? तो सबसे पहले जो प्रसार शिक्षा है वो आपके कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में स्टार्ट की गई थी, ठीक है। इंग्लैंड के कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में 1873 में स्टार्ट की गई थी, जिसका जो ऑब्जेक्टिव था वो क्या था कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी जो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ऑब्जेक्टिविटीज़ हैं, उनको जनता तक पहुंचाना, जहां वो रहते हैं, जहां वो एक्टिव हैं, मतलब शिक्षा का प्रचार प्रसार आप समझ लीजिए एक तरीके से, और लोगों की समस्याओं को समाधान करना, ठीक है, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। एक्सटेंशन एजुकेशन का हमेशा ही ऑब्जेक्टिव ये रहा है कि लोगों की जो समस्याएं हैं उनको किस तरीके से हम सुलझा सकते हैं और कितनी दूर तक हम कितने एरियाज को कवर कर सकते हैं, कितने लोगों को अवेयर कर सकते हैं, किसी भी समस्या के प्रति जागरूक कर सकते हैं और कितना हम उनको, अ, समझा सकते हैं, ठीक है, उनको मोटिवेट कर सकते हैं, उनको एजुकेट कर सकते हैं। तो ये हमेशा मेन एंड ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स रहे एक्सटेंशन एजुकेशन के, और ये सब आप लोग जानते भी हैं।
और एक्सटेंशन एजुकेशन है क्या आपके? एक ये इनफॉर्मल एजुकेशन है, फॉर्मल नहीं है, इनफॉर्मल एजुकेशन, एक्सटेंशन एजुकेशन, और जो कि आपकी लैटिन भाषा के टेंशन शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ ही क्या होता है, टेंशन का मतलब है यहाँ पर खींचना या फैलाना, ठीक है ना। यहाँ पर तनाव वाले टेंशन की बात नहीं कर रहे हम, खींचना या फैलाना। तो जितना आप फैला सकते हैं, आउट, एक्स का मतलब होता है आउट, मतलब बाहर तक, बाहर तक जितना आप किसी चीज़ को फैला सकते हैं, खींच सकते हैं, उसका मीनिंग हो गया एक्सटेंशन, वो एक वर्ड बन गया एक्सटेंशन, ठीक है। तो प्रसार शिक्षा कैसी शिक्षा है जो गांव में या शहरों में, स्कूल कॉलेज की सीमाओं के बाहर फैली है, इनफॉर्मल एजुकेशन है, जहाँ पर किसी तरीके का कोई स्ट्रिक्ट टाइम टेबल रूल नहीं है, ऐसे रूल्स नहीं है, स्ट्रिक्ट टाइम नहीं है, जब समय है, जब आपके पास आपके हिसाब से, ठीक है, जिसको हम एजुकेट कर रहे हैं उसके हिसाब से जब हम एजुकेशन देते हैं तो हम एक्सटेंशन एजुकेशन की बात करते हैं। और ये मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है स्टूडेंट, तो इसको जो है आप लोग ध्यान रखिए। और एक्सटेंशन एजुकेशन के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस भी बनाए हुए हैं, उनको ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा का सिद्धांत है, एक प्रिंसिपल है, क्या है? देखकर सीखना, पढ़कर सीखना, कर कर सीखना, सुनकर सीखना, सभी ठीक है, लेकिन सबसे बेस्ट है लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना, स्वयं सीखना। जब आप कोई काम स्वयं करते हैं, खुद से करते हैं, तब आपको वो चीज़ ज़्यादा समझ में आती है। तो ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा करके सीखना, ठीक है। कुछ अपने आप से करिए, कुछ करके देखिए, डेमो देख लिया आपने, अब आप उस चीज़ को करके देखिए। तो करके सीखना प्रसार शिक्षा का सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे पहला एम है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, 1932 में कॉलेज स्तर पर गृह विज्ञान लागू करने वाली पहली संस्था कौन थी? तो आपको बता दें, आपको पता भी है कि 10 नवंबर सन 1932, 1932 में दिल्ली में लेडी इरविन कॉलेज की स्थापना हुई थी, जहां पर गृह विज्ञान को पहले एक ऐच्छिक विषय, मतलब एक आपके क्या कह सकते हैं ऐच्छिक विषय कि चूजेबल सब्जेक्ट था, उसके रूप में पढ़ाया जाता था, ठीक है। तो सबसे पहले जो आपकी अगर स्थापना हुई थी तो वो 10 नवंबर, 10 नवंबर आप यहाँ पे लिख लीजिए, 10 नवंबर 1932 में लेडी इरविन कॉलेज दिल्ली में स्थापित हुआ था। क्लियर है। यहाँ पर बच्चे जो है Bsc.HOME SCIENCE की डिग्री भी प्रदान की जाने लगी थी और टीचर्स को ट्रेंड भी किया जाता था। इसके बाद इसमें पीजी का प्रोग्राम, पीजी जो home science से होती है उसका डेवलपमेंट हुआ, फिर वो रिसर्च का सेंटर बन गया और धीरे धीरे इसमें इंटर और ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन भी स्टार्ट हो गई और अन्य राज्यों में भी स्टार्ट हो गई। जैसे आपके क्वीन मैरीज कॉलेज मद्रास में हो गया, विमेन क्रिश्चियन कॉलेज मद्रास में हो गया, श्री अविनाश लिंगम हो गया गृह विज्ञान कॉलेज कोयम्बटूर में, Bihari Lal college of home science Calcutta में हो गया, एंड uh, आपके एस एन डी टी विमेंस विश्वविद्यालय Mumbai institute of home science Mysore में गृह विज्ञान संस्था बड़ौदा प्रमुख है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद मैसूर में 1960 में हुआ था और हैदराबाद जबलपुर में 1964 में पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन home science में स्टार्ट हो गया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैंने आपको बताई है, नोट डाउन कर लीजिएगा। गृह विज्ञान का इनमें से कौन सा एक विशेष क्षेत्र नहीं है? तो वस्त्र डिजाइनिंग, खाद्य पोषण, आंतरिक डिजाइनिंग, स्वास्थ्य देखभाल। देखिए जो आंतरिक डिजाइनिंग है ना, इंटीरियर डिजाइनिंग जो है, ये एक विशेष क्षेत्र नहीं है, मतलब जो ब्रॉड एरियाज हैं उसमें इंटीरियर डिजाइनिंग नहीं आता, तो इंटीरियर डिजाइनिंग नहीं है। बाकी ये तीनों आपके ब्रॉड एरियाज हैं, जैसे आपके फैब्रिक डिजाइनिंग हो गया, फूड एंड न्यूट्रिशन हो गया, हेल्थ एंड हाइजीन हो गया, ये ब्रॉड ब्रॉड एरियाज हैं home science के, but interior designing broad areas में नहीं आता, ये स्पेशल एरियाज में नहीं आता। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर ठीक हो जाएगा क्योंकि ये नहीं आता है, ठीक है, option number C is correct. Next देखिए, स्कूलों में गृह विज्ञान लागू करने वाला, अब यहाँ बात स्कूल की आ रही है, स्कूलों में गृह विज्ञान लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो जो था वो आपका क्या था? ग्वालियर की रियासत था, कोचीन की रियासत था, बड़ौदा की रियासत था, फरीदकोट की रियासत था। पहले आपको पता है कि हमारे देश में रियासतें हुआ करती थी, ठीक है, तो वो कौन सी रियासत थी? बड़ौदा की रियासत थी आपकी। स्कूलों में गृह विज्ञान लागू करने वाला पहला राज्य बड़ौदा की रियासत था। तो ये आपके ऑप्शन नंबर सी ठीक होता है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, नवीन प्रश्न प्रचलनों को सबसे बाद में अभिकृत करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? मतलब जो न्यू ट्रेडिशंस हैं, न्यू जो प्रश्न प्रचलन है आपके, जो चीज चल रही है उसको लास्ट में देखना, लास्ट में यूज करने वाले व्यक्ति को आप क्या बोलेंगे? विलंबित अभिकारिक बोलेंगे। ये भी यूपीएलटी ग्रेड एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। न प्रवर्तक बोलेंगे, न प्रवर्तक मतलब न्यू चीज को लॉन्च, न्यू चीज को यूज करने वाला। प्रारंभिक अभिकारक बोलेंगे, लेगार्ड बोलेंगे। तो भाई जो न्यू चीज़ों को लास्ट में कर रहा है उसको हम क्या बोलेंगे? विलंबित बोलेंगे ना, मतलब लास्ट में यूज करने वाला बोलेंगे ना। तो आपके ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर ठीक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रसार शिक्षण प्रक्रिया में निम्न पांच आवश्यक चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। वही चीज है कि एक्सटेंशन एजुकेशन है, उसके प्रोसेस, उसके स्टेप्स क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा बताइए? मूल्यांकन, पुनर्विचार, स्थिति, समस्या, शिक्षण कार्य योजना, उद्देश्य, समाधान। ये तो आप खुद कर सकते हैं क्योंकि इतने आप नोन हैं अब कि हम इवैल्यूएशन तो सबसे लास्ट में करेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम सिचुएशंस और प्रॉब्लम्स को जानते हैं, कहाँ कहाँ प्रॉब्लम्स हैं, कहाँ कहाँ समस्याएं हैं, पहले हम वो जानते हैं। Then फिर हम उसके लिए समाधान ढूंढते हैं, then फिर हम कुछ प्लान करते हैं, then हम इवैल्यूएट करते हैं और फिर हम री मतलब इवैल्यूएट करते हैं, री पुनर्विचार करते हैं, री थिंकिंग करते हैं कि कहाँ हमारे लूप होल्स रह गए, कहाँ पर हमसे कमी रह गई, उसको फिर हम ठीक करते हैं। वैसे तो आंसर मैंने बता ही दिया है, लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में जो ऑप्शन है वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
नेक्स्ट है, सर्वप्रथम प्रसार शिक्षा किस देश में यूज हुई थी? तो प्रसार शिक्षा सर्वप्रथम आपके यूके, अभी हम बात कर चुके हैं, देश में प्रयोग हुआ था और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में 1873 में यूज़ किया गया था, ठीक है, जिसमें आपकी क्या थी, एजुकेशनल इम्प्लीकेशन, जो आपके इम्पोर्टेंस है, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनको जनता तक पहुंचाना था, लोगों की समस्या का समाधान करना इसका मेन ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट हम, प्रसार शिक्षा क्या है। अभी हमने बात करी एक्सटेंशन एजुकेशन क्या है, तो एक्सटेंशन एजुकेशन आपके एक इनफॉर्मल एजुकेशन है जिसका सीधा संबंध ह्यूमन के लाइफ से होता है, ह्यूमन की जो डेली लाइफ की प्रॉब्लम्स होती हैं उससे होता है, रूरल एरियाज के डेवलपमेंट से होता है, रूरल एरियाज में लोगों की समस्याओं के समाधान से होता है। तो हम ये बात जानते हैं कि क्या है, ये एक अनौपचारिक शिक्षा है, इनफॉर्मल एजुकेशन है, जहां पर किसी भी तरीके का कोई स्ट्रिक्ट टाइम टेबल, कोई स्ट्रिक्ट रूल्स फॉलो नहीं किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, कृषि केंद्र, कृषि विज्ञान केंद्र किस लिए प्रारंभ किए गए थे, क्यों स्टार्ट किए गए थे कृषि विज्ञान केंद्र? आपके जो फार्मर्स हैं उनके बीच व्यवसायिक प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के लिए, या उनकी ऋण सुविधा, मतलब उनको ऋण क्या बोलेंगे हम, जो लोन वगैरह है वो प्रोवाइड करने के लिए, वो सुविधा को बढ़ाने के लिए, या विद्यालयीन छात्रों के बीच कृषि को बढ़ावा देने के लिए, महाविद्यालयीन छात्रों के बीच ऋण सुविधा को बढ़ावा देने के लिए जो कृषि विज्ञान केंद्र हैं वो फार्मर्स के बीच उनको ट्रेंड करने के लिए, उनको वोकेशनल वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट किए गए थे, जिससे फार्मर्स अच्छे से अच्छी ट्रेन ट्रेनिंग ले सकें और अच्छी से अच्छी फसल को उगाने में वो सफल हो सकें। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे ठीक हो जाएगा और ये आपके पीएचडी के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्टूडेंट हम। उत्तर प्रदेश इस डैश परंपरागत लोक थिएटर का मूल राज्य है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो कौन सा जो परंपरागत लोक है वो आपको पता होना चाहिए, तो वो आपके रामलीला हो गया। रामलीला हमारे देश में, यूपी में, सॉरी हमारे प्रदेश में बहुत ही ज़्यादा धूमधाम से मनाई जाती है और आप सब देखने भी गए होंगे अपने बचपन में। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट हम। भारतीय गृह विज्ञान संघ का प्रथम सम्मेलन 1952 में कहाँ हुआ था? चेन्नई मद्रास में हुआ था, केरल में हुआ था, पूना में हुआ था, लुधियाना में हुआ था। तो आपके चेन्नई मद्रास में भारतीय गृह विज्ञान संघ का प्रथम सम्मेलन 1952 में हुआ था, ठीक है। और 1952 में ही आपके अखिल भारतीय गृह विज्ञान संघ की आई थिंक स्थापना भी हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान रखिएगा स्टूडेंट। तो ये चेन्नई मद्रास हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवोन्मेष के प्रसार के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। यहाँ बात आ गई अब कम्युनिकेशन की, कम्युनिकेशन प्रचार प्रसार की बात हम कर रहे हैं। तो ये जो सिद्धांत है किसने दिया? कम्युनिकेशन के मॉडल्स, कम्युनिकेशन के सिद्धांत वाली वीडियो को जरूर देखिएगा, बहुत पहले मैंने पढ़ा दिया था what is communication, what are the problems in communication, errors in communication, types of communication and the models of communication. तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा आप लोग। एडवर्ड रॉजर्स ने, अरस्तु ने दिया इसको, विल्बर शेम ने दिया, या शेनन और वीवर ने दिया, किसने दिया ये आप आंसर करेंगे। जब आप पढ़ेंगे तब आप इसको आंसर करेंगे, ठीक है, कि नवोन्मेष के प्रसार के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, ये आप आंसर करेंगे। नेक्स्ट है विस्तार विज्ञान, वही चीज है, एक्सटेंशन एजुकेशन द्वारा लोगों की जीवन गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए किस पर जोर डाला जाता है कि वहां का जो लोकल नेता है उसको मजबूत करें, आत्मनिर्भरता बढ़ाएं, स्वदेशी संसाधनों का प्रभावी उपयोग बढ़ाएं, या प्रतिस्पर्धा मतलब कंपटीशन को ही बढ़ा दें। तो आपको पता है किस किस चीज़ को हमें जो है इम्प्रूव करना चाहिए, ऊपर के तीनों ऑप्शंस को जो है हमें जोर देना चाहिए। भाई हमारी बात कोई नहीं सुन रहा है तो हम वहाँ के लोकल लीडर्स को सबसे पहले पकड़ते हैं, उन लोकल लीडर्स को अपनी बात हम समझाते हैं, क्योंकि लोग जो जिस रूरल एरियाज के लोग जो हैं वो एकदम आप जाके बोलेंगे तो आपको पागल समझेंगे, आपकी कोई बात नहीं सुनेंगे, लेकिन उनका लोकल रीडर सॉरी लीडर उस चीज़ को बोलेगा कि इनको सुनिए, ये आपके फ़ायदे की बात है, तो वो डेफिनेटली आपको सुनेंगे, ठीक है। और अगर आप home science के स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली BSc MSc home science के स्टूडेंट्स हैं, तो आप कभी ना कभी किसी ना किसी एक्सटेंशन वर्क से गांव में ज़रूर गए होंगे। एक आपके कोर्स है, कोर्स में आपके प्रॉड वगैरह सब्जेक्ट है, उसमें आपके ये था कि गांव वगैरह जाना होता है, वहाँ पे जाके लोगों को समझाना होता है, एक्सटेंशन वर्क करना होता है, एक फील्ड ट्रिप टाइप की होती ज़रूर है। आत्मनिर्भरता उनके अंदर सेल्फ इंडिपेंडेंस को बढ़ाएंगे, जो लोकल आपके रिसोर्सेज हैं उसका जो यूज़ है, उसका जो इफेक्ट है, उसके बारे में लोगों को समझाएंगे, ना कि जाके कंपटीशन को बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ऊपर के तीनों ऑप्शंस ठीक होते हैं, यहाँ पर ये कूट है, इसको आप मिला लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, संख्या में गृह विज्ञान के कितने क्षेत्र हैं, मतलब ब्रॉड एरियाज की बात हो रही है यहाँ पर इन नंबर्स, वो कितने हैं स्टूडेंट्स? चार हैं, पांच हैं, छः हैं, या फिर आपके सात हैं। अगर हम नंबर्स की बात करते हैं आपके, तो पांच जो हैं आपके वो मुख्य शाखाएं हैं, मतलब मेन एरियाज हैं, मेन ब्रॉड एरियाज हैं home science के, और बाकी जो हैं फिर उसकी उप शाखाएं होती हैं, मतलब सब एरियाज होते हैं, ठीक है। इन मेन एरियाज के सब एरियाज होते हैं, तो पांच हैं। वो कौन कौन से हैं पांच, यहाँ पर मैं बता देती हूँ, आप लोग लिख लीजिए। सबसे पहला है आपके आहार, जिसे आप बोलते हैं फूड, ठीक है, फूड्स आपके सबसे मेन जो ब्रॉड एरिया है, इसके अंदर सब एरियाज कौन कौन से हैं आप लोग लिख लीजिए। भोजन का विज्ञान, उसके अंदर आपको कम्युनिटी न्यूट्रिशन पढ़ना पड़ता है, ठीक है, जो भी आप पढ़ते हैं रिसोर्सेज पढ़ते हैं फूड्स के, या फूड्स के जो आप न्यूट्रिएंट्स के औषधीय गुण वगैरह पढ़ते हैं, वो सब इसकी सब स्किल्स सब एरियाज में आ जाते हैं, ठीक है। सब ब्रांचेस बोल दीजिए आप इसे। तो सबसे पहला आपका हो गया फूड्स। सेकंड आपके आता है स्टूडेंट टेक्सटाइल, ठीक है, जिसको आप वस्त्र विज्ञान बोलते हैं या कपड़ा वस्त्र विज्ञान बोलते हैं। इसमें आपको textile designing, fabric designing, fabric का रख रखाव, देख रेख, फैब्रिक की संरचना, मतलब फैब्रिक कैसे बना है, जो आप कॉटन लिनन सब पढ़ते हैं वो सब आप इसके अंदर पढ़ते हैं। टेक्सटाइल साइंस आप इसके अंदर पढ़ते हैं। ये सब ब्रांचेस हो गई, लेकिन मेन ब्रांच क्या है आपके? टेक्सटाइल वस्त्र विज्ञान, ठीक है। थर्ड आपकी आती है स्टूडेंट रिसोर्स मैनेजमेंट, जिसको आप होम मैनेजमेंट बोलते हैं, रिसोर्स मैनेजमेंट बोलते हैं। इसके अंतर्गत आपके क्या क्या आता है? इसके अंतर्गत आपके कंज्यूमर्स आते हैं, कंज्यूमर एजुकेशन आती है, इंटीरियर डिजाइनिंग इसके अंदर आती है रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर, ठीक है। Resource management, money management, time management और इक्विपमेंट्स, वर्क सिंप्लीफिकेशन, जो आप होम मैनेजमेंट पढ़ते हैं वो सब इसके अंदर आता है। वो आपके थर्ड एरिया हो गया। क्या हो गया थर्ड आपका ब्रॉड जो ब्रांच होगी वो क्या हो गई आपके रिसोर्स मैनेजमेंट। क्लियर हो गया। फोर्थ आपके आता है student resource management R M. Fourth आपके आता है ह्यूमन डेवलपमेंट एच डी, जिसमें आप सी डी पी पढ़ते हैं, ठीक है, एडोलेसेंस पढ़ते हैं, मैरिज पढ़ते हैं, फैमिली डायनामिक्स पढ़ते हैं, ओल्ड एज पढ़ते हैं, अडल्टहुड पढ़ते हैं, स्पेशल एजुकेशन पढ़ते हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन पढ़ते हैं, और वही स्पेशल एजुकेशन विशेष बच्चों की देखभाल, जिसमें आप सारे ये मेंटली रिटार्डेड और आपके गॉड गिफ्टेड सब पढ़ते हैं, तो वो आपके आता है ह्यूमन डेवलपमेंट में। क्लियर हो गया, ये फोर्थ हो गई। और जो फिफ्थ आपकी होती है वो होती है क्या? एक्सटेंशन एंड कम्युनिकेशन, संप्रेषण और विस्तार, एक्सटेंशन एंड कम्युनिकेशन, जिसके अंदर आप कम्युनिकेशन के मीडियम्स पढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पढ़ते हैं, प्रोग्राम प्लानिंग पढ़ते हैं, इवैल्यूएशन पढ़ते हैं, ट्रेनिंग पढ़ते हैं, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स पढ़ते हैं, जितने भी आपके जो भी तमाम आप चीज़ें पढ़ते हैं एक्सटेंशन और कम्युनिकेशन से रिलेटेड, वो फाइव नंबर की मेन ब्रांच है। तो आपकी फाइव ब्रांचेस होती हैं, कौन कौन सी होती हैं फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। फूड्स हो गई सबसे पहले, आहार। दूसरी कौन सी होगी टेक्सटाइल, कपड़ा एवं वस्त्र विज्ञान। तीसरी कौन सी होगी आपके रिसोर्स मैनेजमेंट, जिसको आप होम मैनेजमेंट बोल सकते हैं। फोर्थ कौन सी हो गई आपके ह्यूमन डेवलपमेंट, जिसमें आप सीडीपी वगैरह सब कुछ पढ़ते हैं। और लास्ट कौन सी होती है आपके कम्युनिकेशन एंड एक्सटेंशन, उसकी जो सब ब्रांचेस हैं मैंने आपको बता दी, आप उसके अंदर पढ़ते हैं। जितने भी प्रोग्राम्स आप पढ़ते हैं वो सब आप इसके अंदर पढ़ते हैं सब ब्रांचेस में। तो मेन कितना हो गया आपके, मेन हो गया आपके पांच क्षेत्र, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, गृह विज्ञान शिक्षण का सिद्धांत है। गृह विज्ञान शिक्षण का क्या सिद्धांत है? व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत है, चयन का सिद्धांत है, नियोजन का सिद्धांत है, सभी हैं, बिल्कुल भाई सभी हैं। इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बारे में हम पढ़ते हैं।
और चयन का सिद्धांत पढ़ते हैं, प्लानिंग का सिद्धांत पढ़ते हैं, तो आपके हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक अच्छा गृह विज्ञान पाठ्यक्रम आधारित होता है किस पर? शिक्षा सिद्धांतों पर, शिक्षा उद्देश्यों पर, दोनों पर, या इनमें से किसी नहीं? तो दोनों पर। बहुत इजी क्वेश्चन है, देखने में लग रहा है बहुत इजी है। नेक्स्ट देखिए, अखिल भारतीय गृह विज्ञान संघ की स्थापना कब हुई थी? तो अभी मैंने बात करी 1952 में आपके अखिल भारतीय गृह विज्ञान संघ की स्थापना की गई थी। Option number B is correct. Next देख लेते हैं, राष्ट्रीय प्रसार सेवा किस वर्ष में शुरू हुई थी? तो राष्ट्रीय प्रसार सेवा जो है, सॉरी सेवा जो है वो आपके आई थिंक 1953 में स्टार्ट हुई थी। इसको रीचेक जरूर कर लीजिएगा, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग राष्ट्रीय प्रसार सेवा आपके 1953 में ही स्टार्ट हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रसार सेवा का आरंभ भारत में कब हुआ? जो एक्सटेंशन एजुकेशन का स्टार्ट भारत में 1953 में किया गया था। कृषि विकास तथा ग्रामीण कल्याण हेतु कार्यक्रम चलाने के लिए, मेन एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के लिए, रूरल एरियाज के डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि हमारा देश में संविधान लागू हुआ था 1950 में, और उस समय हमारे देश के जो मेन ऑब्जेक्टिव्स थे वो क्या थे? एग्रीकल्चर को बढ़ाना, ठीक है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट करना, ये सब हमारे मेन ऑब्जेक्टिव्स थे। रूरल एरियाज की दशा को सुधारना, क्योंकि बहुत नुकसान हो चुका था, तो इन सब दशाओं को सुधारने के लिए प्रयास किए गए थे, जिसमें प्रसार सेवा का आरंभ भारत में 1953 में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसमें हो जाएगा आपके वन, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, किस पुरुष ने सर्वप्रथम गृह विज्ञान में पीएचडी प्राप्त की थी? सबसे पहले पीएचडी करने वाले कौन थे? डॉक्टर के एन चंद्रशेखर थे स्टूडेंट। वह पुरुष जिन्होंने सबसे पहले पीएचडी की थी डॉक्टर के एन चंद्रशेखर ने की थी। और इन्होंने पीएचडी करने के बाद राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर बिहार में होम साइंस डिपार्टमेंट के ये डीन पद पर भी काम किया है इन्होंने, एज अ डीन वर्क किया है। कहाँ किया है? राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर बिहार में, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो आपके थे भारत के पहले राष्ट्रपति, वो बिहार से ही थे, ठीक है। तो उन्हीं के नाम पर है राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर बिहार, गृह विज्ञान संकाय, गृह विज्ञान डिपार्टमेंट के ये डीन पद पर कार्य किया है। और ये पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने पीएचडी ली थी, पहले भारतीय पुरुष हैं, ठीक है, डॉक्टर के एन चंद्रशेखर। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वप्रथम कहाँ और किस उच्च विद्यालय में गृह विज्ञान के शिक्षण को विषय के रूप में सम्मिलित किया गया? सबसे पहले कहाँ किया गया? तो महारानी बालिका उच्च विद्यालय बड़ौदा गुजरात में 1936 में, आई थिंक, हाँ हाँ 1936 में ही इसको जो है आपके विद्यालय में जो है गृह विज्ञान विषय को अनिवार्य विषय कर दिया गया। मैंने बताया ना पहले ये चूजेबल था कि साइंस ले लो कि होम साइंस ले लो, फिर इसे कंपलसरी सब्जेक्ट बना दिया गया। तो इसमें आपके हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महारानी बालिका उच्च विद्यालय बड़ौदा गुजरात।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट हम। उत्तर प्रदेश में हाई स्कूल की परीक्षाओं में बालिकाओं के लिए गृह विज्ञान अनिवार्य विषय किस विषय में बना? ये अब आप मुझे कमेंट कर, करेंगे, आंसर बताएंगे। जो भी क्वेश्चन मैंने दिए हैं उनका आंसर मुझे दीजिए, सर्च कीजिए और बताइए कि यूपी में हाई स्कूल की परीक्षा में बालिकाओं के लिए जो HOME SCIENCE है वो कंपलसरी सब्जेक्ट कब बन गया था। ठीक है, तो इसका आपको होमवर्क है, ये आपको मुझे बताना है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट क्या क्वेश्चन है। प्रसार एक शिक्षा है जिसका उद्देश्य उन लोगों की सोच, कार्यविधि में परिवर्तन लाना है जिनके साथ हमें काम करना है या जिनके साथ काम किया जाना है। ये डेफिनेशन किसने दी है? बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन एग्जाम में पूछी हुई है। डगलस और एसमिंजर ने आपकी ये डेफिनेशन दी है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है स्टूडेंट, कुछ भी नहीं, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया है, जो कमेंट करने के लिए बोला है उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप नए हैं, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा मैं पूरी आशा करती हूँ कि आप लोग घर में हैं, अपना ध्यान रखिए। बहुत बहुत thank you so much. Next video में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए।